स्पीड थ्रिल्स होने वाला है, हैट बैग उठ जाएगा उठ जाएगा उठ जाएगा कोई बात नहीं बढ़ आज 300 टच करके ही रहेंगा अभी है प्रो राइडर थावजर, वेलकम फ्रेंड्स अगस्ती का एक्सिडेंट होने से पहले की वीडियो दोस्तों इस वीडियो को पूरा बारीकी से देखिए और कुछ नोट कीजिए अबे यार, ड्रैजिक बहुत आ रहा है सकतु है यहां परीथ पूजैक कार्स चलरह रहे है करे क्या से चलरी है की बिरही आज mechanics तक मैं तो क्या कह रहा है था यहां पर देख़से बहुत रही है क्योंक्ट गार शीbirds चलरही इंशती है तो थोड़ा देखिए के चलना पड़ेगा बहुत जाला थोड़ा से लेप्ट होपे चलेंगे वीच मेने चलेंगे और अबर वहाँ पे कहा रहे ना और यहाँ पे मैं हूँ तो तो मीटर पेले ब्रेकिंग अप्लाय करेंगे अब कि फूल सेफ्टी रहे है डूलाय करेंगे ब्रेंगे अधिक नियुक्त अचिए पीचिए तो अंदर कुसना पड़ रहाँ है जानेगे अगर मैं वहाल पूनी कारा रहा ना तो अचिए तो अंदर कुसना पड़ रहा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो तो कि अब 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 मेरा हमेटा काम नहीं कर रहा हुआ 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 है हुआ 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 आई दोचो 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 दूचो दोचो ठीक है यह ध्रियोंच लोग कि यह है बेरे अल्मेट कर दोड़ा है हля तो हुआ है प्रोटाइडर्स यहां से यूटन नार रहे हैं क्योंकि आगे ना यूटन नहीं लगा फिर सिद्धा 80 किलोमेटर के बाद लगा यूटन करें हैं कि अग्यूटन तो अग्यूटन प्राथ कि एक यूट है यूटन से यम्ना एक्स्प्रेस वेपर डेथ हो गई है और इस संब्ध को इस सूचना को गंबीरता से लेते वे चानवीन की गई तो पाया गया कि यहां युवक्ट देरादून का रहने वाला अगस्य चौहान है जो कि वीडियो लॉगिंग करता है और अक्सर 300 प्लस की स्पीड को हिट करने का टारगेट अपने वीडियो में काला गया है और उस कैमरे में यहां पता चला कि इनके द्वारा 294 किलोमेटर पर आवर तक की स्पीड गटना के कुछ दिर पहले जो है वो हिट की गई थी जो उसमें दर्शाई गई है और इस संबंद में अभी पुलिस की जाच आगे जारी है और इसमें यहां भी बता दे रोड सिफ्टी की एंगिल से में कहना चाहूंगा कि अक्सर युवक इस तरह की स्पीड को रोड पर अपनाते हैं जो कि जोखिम भरा कारे हैं इनी हाइवेस पर कई लोग अपने परिवार के साथ जिनमें मैलाई भी होती हैं वृद भी होते हैं बच्चे भी होते हैं निड पदिये पुलिस भी इस घटना पर इनके परिवार के साथ समवेदना प्रकट करती हैं साथ ही यह सब को बताना भी चाहती है कि फिर और कोई युवक इस तरह की घटना का शिकार ना हो इस तरह की असामेरिक मृत्यों जो की काफी दुख का कारण परीजनों के लिए बन सकत झाल